जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी में नाटक विधा से संबंधित महत्वपूर्ण question answer. तो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण question answer है। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है देखिएगा, लाइक अवश्य कर लेंगे सभी लोग। आज का अपना यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन किस विधा से माना है? बताइएगा, चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। चार विकल्प दिए गए हैं, निबंध से, नाटक से, उपन्यास से या फिर कहानी से। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर एक में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन किस विधा से माना है? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी सही आंसर होगा, यानी कि नाटक से। नाटक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, यहाँ पर दो दिया गया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम नाटक किसे माना है? रामचंद्र शुक्ल जी ने बताना है, बताइएगा। नहुस को, आनंद रघुनंदन को, शकुंतला को, जानकी मंगल को। तो क्वेश्चन नंबर दो में आप सभी का क्या होगा सही आंसर बताइए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का प्रथम नाटक किसे माना है ये पूछा गया है और आप सभी लोग सही आंसर चयन कर रहे हैं कि विकल्प नंबर रुचि जी, कमला जी, सोनू जी, दो में विकल्प नंबर आप बी सही आंसर है। आनंद रघुनंदन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। आनंद रघुनंदन आप सभी का सही आंसर है। कतिपय समीक्षकों ने हिंदी का प्रथम नाटक किसे माना है? क्वेश्चन नंबर तीन में बताना है नहुस के लिए या फिर आनंद रघुनंदन को, जानकी मंगल को, रामायण महानाटक को। तो तीन में आप सभी का सही आंसर है कतिपय विद्वानों ने, यानी कि अधिकतर विद्वानों ने हिंदी का प्रथम नाटक किसे माना है? तो तीन में आप सभी का सही जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा नहुस के लिए। किसके लिए? नहुस आपका यहाँ पर विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। नहुस के लिए अधिकतर विद्वानों ने हिंदी का प्रथम नाटक माना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर चार आपसे पूछा है, इंदर सभा नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? महाराज विश्वनाथ से हैं, गणेश कवि हैं, अमानत हैं, राजा लक्ष्मण से हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार में आप सभी को चयन करना है इंदर सभा नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। इंदर सभा जो रचना है ये मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर आपका सी सही आंसर है, अमानत की रचना मानी जाती है। किनकी? अमानत जी जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है। राखी जी, विकल्प नंबर सी वाला आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पांच आपसे पूछा गया है, हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक आपके लिए बताना है कौन सा माना जाता है। क्वेश्चन नंबर पांच में आपके लिए चयन करना है, बताइएगा, चयन कीजिएगा क्या होगा सही आंसर। हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक बताना है, शकुंतला नाटक है, जानकी मंगल है, सत्य हरिश्चंद्र है या फिर <coughs> संगीत शकुंतला है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक कौन सा माना जाता है। पांच में आपका विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, जानकी मंगल। क्या है सही आंसर? जानकी मंगल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पांच छह पूछा गया है कि भारतेंदु ने कुल कितने नाटकों की रचना की है, बताइए। भारतेंदु जी ने कुल कितने नाटकों की रचना की है? पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। भारतेंदु जी ने पूछा गया है भारतेंदु जी ने कुल कितने नाटकों की रचना की है। तो आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छह में आप सभी का सही आंसर होगा बी यानी कि सत्रह है। सत्रह आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। लवली जी, तन्मय जी, बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है सात यहाँ पर दिया गया, भारतेंदु जी का प्रथम अनुदित नाटक कौन सा है। देखिएगा भारतेंदु जी ने सत्रह नाटक लिखे हैं जिसमें कुछ अनुदित हैं तो कुछ मौलिक नाटक हैं। पूछे ही जाते हैं अनुदित कौन सा है, मौलिक कौन सा है। यहाँ पर आपसे अनुदित पूछा गया, भारत जननी है, सत्य हरिश्चंद्र है, विद्या सुंदर है, सती प्रताप है। तो साथ में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी सही आंसर है, यानी कि विद्या सुंदर आप सभी का सही आंसर है। विद्या सुंदर जिन्होंने विकल्प नंबर तीन चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर आठ पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक शेक्सपियर के मर्चेंट ऑफ वेनिस का हिंदी अनुवाद है। क्वेश्चन नंबर आठ में आपके लिए बताना है वह नाटक अंधे नगरी है, पाखंड विडंबन है या फिर रत्नावली है, दुर्लभ बंधु है। तो आठ में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, कौन सा नाटक शेक्सपियर के मर्चेंट ऑफ वेनिस का हिंदी अनुवाद माना जाता है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है आठ में विकल्प नंबर जो यहाँ पर दिया गया है डी, वह आपका सही आंसर है दुर्लभ बंधु। क्या है सही आंसर? दुर्लभ बंधु जिन्होंने विकल्प नंबर डी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर नौ क्या पूछा गया है, नौवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ है, वैद्य की हिंसा हिंसा न भवती, ये क्या है <coughs> बताइए।
क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर नौ पूछा गया है, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, ये प्रहसन है, भाण है, नाटक है, गीति रूपक है। तो नौ में आप सभी लोग चयन करिएगा, चार विकल्प आपके दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नौ, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, ये क्या माना जाता है? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर है, ये प्रहसन माना जाता है। क्या माना जाता है? प्रहसन माना जाता है। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दस पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिएगा क्या दिया गया, हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक कौन सा माना जाता है? दस में आपके लिए चयन करना है। नहुष है, भारत दुर्दशा है, रणधीर प्रेम मोहिनी है, दुखनी वाला है। तो दस में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक कौन सा माना जाता है? तो दस में आपका सही आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर सी, यानी कि रणधीर प्रेम मोहिनी। क्या है सही आंसर? रणधीर प्रेम मोहिनी। आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर ग्यारह क्या पूछा गया है। ग्यारहवा क्वेश्चन है, रुक्मणी परिणय नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? रुक्मणी परिणय ये क्या है? नाटक विधा की रचना मानी जाती है। देवकीनंदन खत्री, हरिऔध, गिरधर लाल या फिर अंबिका दत्त त्रिपाठी। ग्यारह में चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चार विकल्प आपके दिए गए हैं। रुक्मणी परिणय नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर है। हरिऔध आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बारहवां क्वेश्चन है, कृष्णार्जुन युद्ध नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? ये नाटक विधा की रचना है कृष्णार्जुन युद्ध और इसके लेखक माने जाते हैं ज्वाला प्रसाद मिश्र हैं, बद्रीनाथ भट्ट हैं, माखनलाल चतुर्वेदी हैं, महावीर प्रसाद सॉरी महावीर सिंह हैं। तो आप सभी का सही आंसर है कृष्णार्जुन युद्ध पूछा गया है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये नाटक माना जाता है किनका? बारह का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर है, माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी आपका सही आंसर है, जिनके लिए एक भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। किनको? माखनलाल चतुर्वेदी जी को। पुष्प की अभिलाषा इनकी एक कविता है जो कि पूछी जाती है, पुष्प की अभिलाषा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तेरहवा क्वेश्चन पूछा गया, सीए स्वयंवर नाटक नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? तेरहवा क्वेश्चन यहाँ राम नरेश त्रिपाठी हैं, मानव शुक्ल हैं, या फिर गंगा प्रसाद अरोड़ा है, अंबिका दत्त त्रिपाठी हैं। तेरह में आप सभी लोग चयन करिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया सीए स्वयंवर नाटक। और आप सभी का सही आंसर है, क्या है सही आंसर? सीए स्वयंवर नाटक किनका माना जाता है, जिसके लेखक आपके लिए बताना है। तेरहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा तेरह में विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी सही आंसर है, यानी कि डी में आपका अंबिका दत्त आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे पूछा गया है, सुभद्रा और जयंत नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? चौदह में आपके लिए चयन करना है, रामनरेश त्रिपाठी है, प्रसाद है, निराला है, धर्मवीर भारती है। चौदहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और चौदह में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? सुभद्रा और जयंत जो है ये नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर चौदह में विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? ये वाला विकल्प आपका सही आंसर है, राम नरेश त्रिपाठी। सुभद्रा और जयंत जो नाटक हैं ये माने जाते हैं राम नरेश त्रिपाठी जी के। विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पंद्रह पूछा गया है, भारत सौभाग्य नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपके लिए चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, वियोगी हरि हैं या फिर अंबिका दत्त व्यास हैं। पंद्रह में चयन कीजिएगा, भारत सौभाग्य नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं, चयन कीजिएगा। चार विकल्प दिए गए हैं, लाइक अवश्य कर लेंगे जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और पंद्रह में सभी लोग बी बता रहे हैं, बी यानी कि अंबिका दत्त व्यास आप सभी का सही आंसर होगा। अंबिका दत्त व्यास आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सोलहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण है, क्या पूछा गया है? निम्नलिखित में से कौन प्रेमचंद का नाटक नहीं है? सोलह में आपके लिए चयन करना है, चंद्रहास, संग्राम या फिर करबला या फिर प्रेम की बेदी। सोलह में चयन कीजिएगा कि कौन सा प्रेमचंद का नाटक नहीं माना जाता है, तो प्रेमचंद जी के महत्वपूर्ण <coughs> नाटक हैं और नहीं पूछा गया है आपसे यहाँ पर, तो देखिएगा संग्राम है, करबला है, प्रेम की बेदी है, तो नहीं में तो आपका सही आंसर क्या होगा?
विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा चंद्रहास। चंद्रहास आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा चंद्रहास आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सोलह में। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है सत्रहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, जैसा काम वैसा परिणाम ये नाटक विधा की रचना है। इसके लेखक कौन माने जाते हैं? लक्ष्मी नारायण लाल हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, गोविंद वल्लभ पंत हैं, उदय शंकर भट्ट हैं। तो सत्रह में आप सभी के लिए चयन करना है। सत्रह में आप सभी का क्या होगा सही आंसर कि जैसा काम वैसा परिणाम नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बालकृष्ण भट्ट आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है बालकृष्ण भट्ट, उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अठारह क्या पूछा गया है। अठारहवां क्वेश्चन है, प्रसाद के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम आपके लिए यहाँ पर चयन करना है। कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर है, चयन कीजिएगा। ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, अठारहवां क्वेश्चन है और आप सभी का क्या सही आंसर है बताइए। प्रसाद जी के नाटक दिए गए हैं, यहाँ पर प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम चयन करना है। तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है। सबसे पहले राज्यश्री, फिर उसके बाद अजातशत्रु, चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा। बिल्कुल सही विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है सभी लोगों ने सही आंसर बताया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की शैली का उपदेशक है, नाटक माना जाता है, अन्योपदेशक नाटक माना जाता है, बताइए कौन सा माना जाता है, चयन कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की शैली का अन्योपदेशक नाटक है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है राज्यश्री है, कामना है, स्कंदगुप्त है, ध्रुव स्वामिनी है। तो उन्नीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है ध्रुव स्वामिनी। क्या है सही आंसर? विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ध्रुव स्वामिनी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बीस क्या पूछा गया है। बीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि अनंत देवी किस नाटक की पात्र मानी जाती हैं। बीस में आपके लिए चयन करना है। अनंत देवी बताना है, ये अजातशत्रु की, वैशाख की या फिर स्कंदगुप्त की, चंद्रगुप्त की। तो बीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं।
अनंत देवी जो है ये किस नाटक की पात्र मानी जाती हैं? तो 20 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर <coughs> सी यहाँ पर सही आंसर है। विशाल जी, राकेश जी, यानी कि स्कंद गुप्त की पात्र मानी जाती हैं। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे 21 यहाँ पर पूछा गया है, प्रसाद के किस नाटक में तलाक और पुनर्विवाह की समस्या है? वह नाटक आपके लिए बताने। इक्कीसवा कौन सा नाटक इक्कीस में राज्यश्री है, कामना है, स्कंद गुप्त है, ध्रुव स्वामिनी है। तो 21 में आप सभी का सही आंसर होगा क्या होगा? प्रसाद जी के किस नाटक में तलाक और पुनर्विवाह की समस्या है? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है। लाइक करते जाइएगा, एक बार शेयर कर दें वीडियो को सभी लोग, ताकि सभी लोग इस क्लास से जुड़ सकें। और विकल्प नंबर आपका भी सही आंसर है कामना, कामना आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है कामना, उनका यहाँ पर सही आंसर है। राखी जी देख लेंगे अभी उस क्वेश्चन को भी अपन आखिरी में। कामना यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 22 आपसे पूछा गया है, अरुण अहमदमय देश हमारा किसकी पंक्ति मानी जाती है? मधुलिका की पंक्ति है, कॉर्नेलिया की पंक्ति है, देवसेना की पंक्ति है, अलका की पंक्ति है। बाईस में आपके लिए चयन करना है, अरुण अहमदमय देश हमारा ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 22 में विकल्प नंबर क्या है सही आंसर बताइए। 22 में चयन करना है। <coughs> तो आप सभी का यहाँ पर, यहाँ पर देखिए इक्कीस में आपका ये गलत हो गया है, यहाँ पर ध्रुव स्वामी होगा सही आंसर। इक्कीस में आपका ध्रुव स्वामी कर लीजिएगा, विकल्प नंबर जो बी है वह नहीं डी होगा सही आंसर। इक्कीस में आपका डी है सही आंसर, ध्रुव स्वामी सही आंसर है। अरुण मधुमय देश हमारा किसकी पंक्ति है? बाईसवा क्वेश्चन है। <coughs> तो ये कॉर्नेलिया की पंक्ति है, विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, कॉर्नेलिया की पंक्ति है, पूछी जाती है अरुण अहमदमय देश हमारा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ये कौन सा उन्नीसवां क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था अपना कौन सा था, उन्नीसवां क्वेश्चन था, तो ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था।
कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की शैली का अन्योपदेशिक नाटक है? तो आप सभी का यहाँ पर क्या है सही आंसर? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या था बताइए। कौन सा नाटक प्रबोध चंद्रोदय की शैली का अन्योपदेशिक नाटक है? तो यहाँ पर आपका सही आंसर है, क्या है सही आंसर चयन कीजिएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है और उन्नीस में आपका सही आंसर है कामना सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर अपना अगला क्वेश्चन पूछा गया है, कितना अनुभूतिपूर्ण वह था, कितना अनुभूतिपूर्ण था वह एक क्षण का आलिंगन। ये पंक्ति किस नाटक से आपके लिए चयन करना है, चयन कीजिएगा, क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तेईसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन करिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है, राज्यश्री, ध्रुव स्वामी, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त। तो तेईस में आपके लिए सही आंसर चयन करना है, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा तेईस का बी यानी कि ध्रुव स्वामी होगा सही आंसर। क्या होगा सही आंसर? ध्रुव स्वामी आपका विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, ये पंक्ति किस नाटक से ली गई है? क्वेश्चन नंबर चौबीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है। अजात शत्रु से, कामना से, ध्रुव स्वामी से, स्कंदगुप्त से, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का सही आंसर क्या होगा? लाइक करते जाइएगा सभी लोग। अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, ये पंक्ति जो है ये आपके लिए बताना है किस नाटक से ली गई है। चौबीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। स्कंद गुप्त आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है स्कंद गुप्त, उनका सही आंसर है। चार बेचारे बताना है, चार बेचारे नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? पच्चीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। उदय शंकर भट्ट हैं, पांडे बेचन शर्मा उग्र हैं, श्री जी पी श्रीवास्तव हैं, राधा चरण गोस्वामी है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? पच्चीस में चयन करना है। चार बेचारे, ये अपन ने याद किया था कैसे चार बेचारे उग्र हो गए, उग्र से आपका सही आंसर है पांडे बेचन शर्मा उग्र। विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। दो वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छब्बीस पूछा गया है। इनमें से आपको बताने किस नाटककार ने अपने नाटकों के लिए रंगमंच को अनिवार्य नहीं माना है। कौन है भाई? रामकुमार वर्मा है, सेठ गोविंद दास हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, लक्ष्मी नारायण लाल हैं, तो 26 में आपके लिए चयन करना है, वह कौन से नाटककार हैं जिन्होंने अपने नाटकों के लिए रंगमंच को अनिवार्य नहीं माना है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा जयशंकर प्रसाद। कौन है भाई? जयशंकर प्रसाद। विकल्प नंबर आपका सी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सती चंद्रावली बताना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सती चंद्रावली ये नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं बताइएगा, चयन कीजिएगा। राधाचरण गोस्वामी है या फिर भारतेंदु हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, उदय शंकर भट्ट हैं। तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है सती चंद्रावली नाटक के लेखक माने जाते हैं कौन? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा, एक आपका सही आंसर है सती चंद्रावली नाटक के लेखक पूछा गया है, राधाचरण गोस्वामी माने जाते हैं। सती चंद्रावली, सती चंद्रावली नाटक के लेखक कौन है? तो आप सभी का यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ये नाटक माना जाता है किनका? ये राधाचरण गोस्वामी आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है अट्ठाईसवां क्वेश्चन दिया गया, मुक्तिपथ नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? अट्ठाईस में आपको बताना है गोपाल गोपाल राम गोपाल राम गहमरी हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, उपेंद्रनाथ अश्क हैं या फिर यहाँ पर चिरंजीत हैं। अट्ठाईस में आपके लिए चयन करना है, चार विकल्प आपके दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? मुक्तिपथ नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं ये पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है अट्ठाईस में विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा, उदय शंकर भट्ट आप सभी का सही आंसर है। क्या है सही आंसर? उदय शंकर भट्ट आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। अंजो दीदी नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? अट्ठाईस में आपको चयन करना है, सॉरी उनतीसवां क्वेश्चन है। अंजो दीदी भुवनेश्वर प्रसाद हैं या फिर उपेंद्रनाथ अश्क है या फिर जगदीश चंद्र माथुर हैं या रामकुमार वर्मा हैं। उनतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर उनतीस में अंजू दीदी उपेंद्रनाथ अश्क जी का नाटक माना जाता है। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा? तीसवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, घाटियां गूंजती हैं नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? घाटियां गूंजती हैं शिव प्रसाद सिंह, अज्ञेय, रामेश्वर सिंह कश्यप या फिर रामकुमार वर्मा। तीस का सही आंसर बताना है।
चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि घाटियां गूंजती हैं तो इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर होगा, एक यानी कि शिव प्रसाद सिंह आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर है। शिव प्रसाद सिंह जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रियदर्शी नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? इकतीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मोहन राकेश का नाटक है, अज्ञेय का नाटक है, शिव प्रसाद सिंह का नाटक है, रामकुमार वर्मा का नाटक है। इकतीस में आपको चयन करना है, उत्तर प्रियदर्शी बताना है। इकतीसवां क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का सही आंसर होगा। शेयर करते जाइएगा वीडियो को सभी लोग और आप सभी का यहाँ पर <coughs> बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। उत्तर प्रियदर्शी नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? इकतीस में विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर है, अज्ञेय। कौन माने जाते हैं? अज्ञेय आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मोहन राकेश के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है, ये कौन सा माना जाता है? ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं, इनमें से कौन सा विकल्प आपका सही आंसर होगा? बत्तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बताइएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बत्तीस में सी सही आंसर है। आषाढ़ का एक दिन, लहरों की राजहंस, आधे अधूरे और पैरों तले की जमीन, विकल्प नंबर सी आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है तैतीसवां क्वेश्चन है, ऊसर नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? ऊसर ये नाटक है, क्या है? नाटक विधा की रचना मानी जाती है। भुवनेश्वर, उपेंद्रनाथ अश्क, उदय शंकर भट्ट या फिर जगदीश चंद्र माथुर। तैतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बताइए तैतीस में चयन करेंगे सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया, ऊसर नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है तैतीस में विकल्प नंबर जिन्होंने भी चयन किया है एक तैतीस में आपका सही आंसर होगा, एक होगा सही आंसर, यानी कि भुवनेश्वर का ये नाटक माना जाता है, कौन सा? ऊसर। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कोणार्क नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, भुवनेश्वर, विष्णु प्रभाकर, जगदीश चंद्र माथुर, उपेंद्र नाथ अश्क, ये चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से चयन कीजिएगा। कोणार्क नाटक विधा की रचना है और इसके लेखक बताना है। तो चौंतीस में आपका सही आंसर है जगदीश चंद्र माथुर। विकल्प नंबर आपका सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पहला राजा किसकी याद में समर्पित है? पहला राजा बताना है। पैंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र यादव या राजेंद्र प्रसाद या फिर चंद्रशेखर। पैंतीस में चयन कीजिएगा, पहला राजा किसकी याद में समर्पित है? और आप सभी का सही आंसर है बी, यानी कि जवाहरलाल नेहरू। क्या है सही आंसर? पंडित जवाहरलाल नेहरू आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्या पूछा गया यहाँ पर दिया गया छत्तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक विष्णु प्रभाकर का नहीं है? डॉक्टर, दीवार की वापसी, टूटते परिवेश या सत्ता की आर पार। छत्तीस में बताइएगा कौन सा नाटक विष्णु प्रभाकर का नहीं है, ये पूछा गया है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं और सभी लोग आंसर चयन करेंगे और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? तो विकल्प नंबर आपका छत्तीस में सही आंसर आ रहा है। जिन्होंने भी बी चयन किया है कि नाट विष्णु प्रभाकर का नहीं है नाटक जो दीवार की वापसी आपका सही आंसर है। डॉक्टर माना जाता है, टूटते परिवेश है, सत्ता की आर पार, ये तीनों माने जाते हैं। दीवार की वापसी ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सैंतीस पूछा गया, भीष्म साहनी के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है। सैंतीस में सैंतीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। ये चार विकल्प दिए गए हैं। बीस में साहनी के यहाँ पर नाटक दिए गए हैं और सैंतीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। बीस में साहनी के नाटकों में सबसे पहले आता है कौन सा? हानूस, फिर कबीरा खड़ा बाजार में, माधवी और मुआवजे। विकल्प नंबर सी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आप सभी का सही आंसर है। अपना अपना जूता नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? अड़तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और अड़तीस में आपका शंभुनाथ से है, लक्ष्मीकांत वर्मा, वृंदावन लाल वर्मा, विनोद रस्तोगी। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर बताइए। अपना अपना जूता नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं, ये चयन करना है। अड़तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। लक्ष्मीकांत वर्मा, जिन्होंने भी विकल्प नंबर दो चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर उनतालीस आपसे पूछा गया, महाभारत की कथा पर आधारित नाटक आपके लिए बताना है। कौन सा है? अंधी गली है, कोणार्क है, अंधा युग है, आधे अधूरे है। तो उन उनतालीस में आपके लिए चयन करना है कौन सा माना जाता है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा बताइए। महाभारत की कथा पर आधारित नाटक बताना है कौन सा माना जाता है। उनतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और विकल्प नंबर सी बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि अंधा युग, अंधा है युग धर्म के बिना, तो ये धर्मवीर भारती की रचना मानी जाती है। अंधा युग विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिएगा, झांसी की रानी के रचनाकार कौन माने जाते हैं। चालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या होगा सही आंसर। <coughs> झांसी की रानी, झांसी की रानी के रचनाकार लक्ष्मीकांत वर्मा है, वृंदावन लाल वर्मा है, लक्ष्मी नारायण लाल हैं, हरे कृष्ण प्रेमी हैं। <coughs> तो चालीस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका जो बी वाला विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर है, वृंदावन लाल वर्मा। क्या होगा सही आंसर? वृंदावन लाल वर्मा जी की रचना मानी जाती है झांसी की रानी। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा आरती जी, बिल्कुल सिंदूर की होली कृति के लेखक कौन माने जाते हैं। इकतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, लक्ष्मी नारायण लाल हैं, गोविंद पल्लव पंत हैं, लक्ष्मी नारायण मिश्र हैं, नरेंद्र कोहली हैं। तो इकतालीस में आपको चयन करना है कि सिंदूर की होली कृति के लेखक कौन माने जाते हैं। बहुत ही प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है सिंदूर की होली। इकतालीस में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना मानी जाती है। किनकी? लक्ष्मी नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बयालीस पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाटक गोविंद वल्लभ पंत का नहीं है। क्या पूछा है? नहीं पूछा है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर, चयन करिएगा सभी लोग। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। कौन सा नाटक गोविंद वल्लभ पंत का नहीं है? कंजूस की कुपड़ी, अंगूर की बेटी, सिंदूर की बिंदी या फिर अम्बपाली। तो बयालीस में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी जो है वह आप सभी का सही आंसर है। डी यानी कि अम्बपाली आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तैतालीस क्या पूछा गया है, अमृतलाल नागर कृत चढ़त न दूजो रंग किसके जीवन पर आधारित है, बताइएगा। तैतालीसवां क्वेश्चन और तैतालीस में आपके लिए चयन करना है, अमृतलाल नागर की रचना मानी जाती है चढ़त न दूजो रंग, ये किसके जीवन पर आधारित है? सूरदास, तुलसीदास, कबीर, जायसी। तो आप सभी का यहाँ पर तैतालीस में सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर बताइए।
महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। ये सूरदास जी के जीवन पर आधारित है। विकल्प नंबर ए वाला जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा सूरदास। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, चवालीसवां क्वेश्चन है, रक्षाबंधन ये नाटक है, रक्षाबंधन नाटक है, एक का नाटक है। रक्षाबंधन नाम से दो लोगों ने जो है इस नाम से रचना की है, रक्षाबंधन नाम से। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, यहाँ पर आपसे पूछा गया नाटक पूछा गया है, हरि लक्ष्मी नारायण मिश्र का है, हरि कृष्ण प्रेमी का है, अमृत राय का है, लक्ष्मी नारायण लाल का है। तो फोर्टी फोर में चवालीस में आपके लिए चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा रक्षाबंधन। नाटक माना जाता है किनका, हरि कृष्ण प्रेमी का। छत्तीस में आपका विकल्प नंबर बी वाला जो है, सॉरी चवालीस में पूछा है, चवालीस में आपका जो बी वाला है वह आपका सही आंसर है हरिकृष्ण प्रेमी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शंभू की हत्या के नाटककार कौन माने जाते हैं। पैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बताइएगा जगदीश चंद्र हैं या फिर रमेश चंद्र शाह हैं या फिर सुदर्शन चोपड़ा है या फिर नरेंद्र कोहली हैं। बताइए शंभू की हत्या के नाटककार कौन माने जाते हैं। कौशिक जी की कहानी मानी जाती है, बिल्कुल सही, रक्षाबंधन। और नाटक हरिकृष्ण प्रेमी का है। शंभू की हत्या के नाटककार आपके लिए बताना है। पैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि विकल्प नंबर यहाँ पर पैंतालीस में जो डी पैंतालीस में आपके लिए चयन करना है, तो यहाँ पर आपका सही आंसर है शंभुक की हत्या के नाटककार कौन है। तो आप सभी का सही आंसर है नरेंद्र कोहली, आप सभी का सही आंसर होगा डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। काला पहाड़ नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, छियालीस में आप सभी के लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। काला पहाड़ चयन कीजिएगा। ये मुद्रा राक्षस की रचना है, सुदर्शन चोपड़ा, रमेश चंद्र शाह या फिर यहाँ पर रामवृक्ष बेनीपुरी तन्मय जी। काला पहाड़ नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर छियालीस में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है सही आंसर चयन कीजिएगा। चार विकल्प दिए गए हैं, छियालीसवां क्वेश्चन पूछा गया है काला पहाड़ और आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि सुदर्शन चोपड़ा। काले पहाड़ के दर्शन हो गए, दर्शन से सुदर्शन आपका सही आंसर है। सुदर्शन चोपड़ा जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सैंतालीस पूछा गया है, लक्ष्मी नारायण लाल के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है। सैंतालीस में क्या होगा सही आंसर चयन कीजिए। लक्ष्मी नारायण लाल के यहाँ पर दिए गए हैं नाटक। सैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सैंतालीस में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर।
हाँ।
महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर है। अंधा कुआं, मादा कैक्टस, नाटक बहुरंगी और दूसरा दरवाजा। विकल्प नंबर एक आपका सैंतालीस में सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, अड़तालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आखिरी क्वेश्चन है कि बकरी नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? अमृत राय का है ये नाटक, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, कमलेश्वर, ज्ञानदेव अग्निहोत्री। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बकरी नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं। अड़तालीसवां क्वेश्चन है और अड़तालीस में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन नहीं है आज के वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन थे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है जहाँ पर महत्वपूर्ण question answer आपके लिए करवाए जाते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। रूबी जी, जिया यादव जी, दीपक जी, साधना जी, कंचन जी, अपर्णा जी, सोनू जी, कम, कमलकांत जी, दीपक जी, अपर्णा जी, राखी जी, बिंदु जी, मंजू जी, साधना जी, टमाटर जी, बिल्कुल बहुत बढ़िया। गुड़िया जी, नीता जी, मंजू जी, साधना जी, श्वेता जी, अंश जी, रिता जी, लवली ठाकुर जी, शिल्पा जी, सब, शुभम जी, भावना जी, बिंदु जी, एम एस वर्मा जी, संध्या कुमारी जी, आरती आजमगढ़ जी, राकेश जी, विशाल जी, कमला जी, सुहानी जी और अपर्णा जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सोनू जी, निशा जी, मंजू जी, रूबी जी और मनीषा जी, नीता जी, राखी चौहान जी, एम एस वर्मा जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अनीता जी, इसी तरह से रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है। अगली क्लास आपकी एक साढ़े सात बजे होगी hindi sahitya की, तो उसमें भी सभी को जुड़ना है। मनीषा जी, सभी लोग जुड़िएगा। मेधा जी, आज के वीडियो में मंजू जी बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।